प्रम्स दियुण देख ली अधार टाल से रहा है? तो इक रहा था तो तुरस्यरी पीलेद को पड़ी है, आपड़ी के वाटर कड़ी पीलेद? वाटर कड़ी पीलेद क्या? तो यहां पालो प्लामेट होता दुप्वेर्गी को प्लामेट होता वैर्गी को प्लामेट होता इस पीडियर को एस वाफ मिलोट कहते हैं यहां पर पूर इले स्लीशन हुआ तो प्लामेट होता दुप्वेर्गी को प्लामेट होता अगर साथ इससंते राईएब चीज़ेबल क्लामेट होता पर्ट करींट को फुल ही जो परिवास कयते हैं कि यहां पे जो प्राड हो यहां के वंक डिया इ 생각 हमनुच्शन रहे हैना हो इस पीरियड में हुआ है यहा बे इस trainee आते Oops अपे चार ग्लेसियर हुआ होने के कानुद कि लाइट निस्टॉआ हो गया तो यहां être यह इस अबूर्ण ग्लासियेशन होने के बाल बना इसका जो आइस गुलास इसेशन होने के वार्ण ग्लासियेशन यह ग्लासियेशन तो है लंपा क्तान 10,000 years ago 10,000 years ago लास्ट आइस इस इसा है 10,000 years ago तो पार्टनरी वीजियर्ट जो है वो दो इकोर्ट में डिवाइड होता है यह डिवाइड इंटू एक्रफ जो फस्ट है वो है इस्तो ऋपेड लिश्टो सीन तूसरा जो है वो है बोलो सीन या इसी कोर्टी सेट भी गटते है डिश्छ इते ibaइड और फार्टनरी पेरियर्टन इसदिवाइड ही इ सू आउब निवाद इस आउड दो आउखो लिश्टो सीन पर बिस्टू सीन की तो प्रिस्टू सीन की तो प्रिस्टू सीन में क्या हुआ यह बतारे ते है कि प्रिस्टू सीन जो है वो बिगेंट हुआ लगा गग प्रिस्टू सीन की तो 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 प्रिस्टू सीन पहरे संस्टों कर दोलोग त्यूनियर fact 020,000 म सी फिर्योट और रोड़Stok मुंसी काम स्टार्टि द बनि दीमist की पहरे कि करहा है कि कृकीपर है त्यूर्टी ग्लासे ट वारोट मेंद èन्ल खर्दाग की फिर्दाग मरॉट threat ब्ट्सकेश नपोमे देचरबा है जो हमें result मिला हो भी अपिलिक अफर तक दिशिये साथ कि यहां destruction and re-destruction of plants and animals causes so many destroying of life तो due to the grassation work, grassation के कारण जो हमें result मिला वो यह हुआ कि destruction and re-destruction plant and animal के चो re-destruction होगा तो इसके कारण वैसा animal जो survive कर पाया वह वहां में adopt कर पाया और जो नहीं कर पाया वहां से extinct हो गया तो next तो दूसरा यह वह है holo seed तो holo seed को recent epoch की भी कहते हैं अभी है What is recent epoch and holo seed? The period of 10,000 year birth of art history is called recent epoch तो अभी से 10,000 साल पहले की जो आर्थ की इतना से जो history है उसे हम जाके recent epoch The period of 10,000 year birth of art history is called recent epoch तो इसमें क्या ही कि जो गॉडल पैवर्स है जो गॉडल ओर्स है दो सकता यहां पर evolution हुआ और जो इतने प्यासेंटल पैवर्स है उसकता evolution हुआ है बहुत सारी अनिमर्स यहां पर evolved हुए तो इस आर्गर recent epoch जितने भी अभी अभलक बॉडल में आए अनिमर्स तो सब क्या है recent epoch और बॉडल की है तो पैरेंटो जो लॉड़ीते हैं वाद के यह हमें मिलता है यह जो आज की अनिमर्स है जो तुडेस्स मॉडल ऑर्गानिजम है जो अनिमर्स है आज की मॉडल अनिमर्स है जो अनिमर्स ट्राट है क्यांकि अपनिक अशिस्ट अनिमर्स है बिसले थिया ट्रेली विलियर्ट में पारच हिपोंका, प्लायोसी, क्योसी, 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 ह्योसी, अलायोसी, अल्यॉसी प्लायोसी यावाइब प्लायोसी, जोक्त्रेशन गाट, और यहां तक यह होंगा सी लोकिय यह ल contin Pikna